नमस्कार साथियो आप सबका सवागत हैं करियर कांसलिंग की हमारी सिरीज में और करियर कांसलिंग की से इसके अिमें बढ़ाते गूए आज से higher education कर सकते हैं आपके लिए scope क्या है तो उन सभी चीजों के बारे में हम आज यहां हमारे इस वीडियो में डिसकस करेंगे तो आज यह शुरू करते हैं डिफार्मा के उपर हमारी से करियर काउंसिलिंग की वीडियो सब्सक्राइब होती है इसके बारे में बताया जाता है अब बात आती है इसका मतलब होता है तो द्वाईयूं का निर्मान या उनसे समंदित जो भी विग्ञान होती है कि आप कैसे किसी tablet का कैसे किनी दवाईयों का निर्मान कर सकते हैं तो उन सब से समंदित या उन से समंदित जो basic concepts होते हैं उन सब के बारे में आपको यहाँ पे जानकारी मिलती है कि कैसे आप तो यहाँ का निर्मान कर सकते हैं यानि कि डी-Pharma के अंदर हमें ये सब चीजे पढ़ाई जा सकती हैं अच्छे यह तो बात आगी सके डी-Pharma की के डी-Pharma होता कह और भचो यह की डिपलोमा कोरस होता है 2 साल का 2 साल का एक डिपलोमा कोर्स है यह और यह से बह τονकी पैरामेडिकल डिपलोमा कोर्स है अब बात आती है सरही पेरामेडिकल क्या होता है तो पेरामेडिकल बत्चो वो स्टाफ जो डोक्टर की सहायता के लिए होता है जैसे विभिन लोग जैसे नर्स, कमपाउंडर या एक्सरे टेक्निशन या लेबर्टरी टेक्निशन ऐसे वो सभी लोग जो डोक्टर की साहता के लिए होते हैं सभी के सभी पैरा मेडिकल स्टाफ में काउंट होते हैं ऐसे ही जो वेक्ति डी फार्मा करता है ठीक है तो फार्मसिटिकल साइंस के बारे में जानता है ठीक है तो फार्मसिट जिसको अपने बोलते हैं तो वो वेक् सेटेंडिक और सकते हैं है अगर मैं हाय स्टेड़ी की बात करूं तो इसमें आप फारनडी कर सकते हैं आप कि अंदर पर अगर आप डिपलोमा के बाद यह कोर्स करते हो यह होगा फिर आपके लिए तीन साल का त्री यह का यानि कि डारेक्ट इसके अंदर थर्ड यह के अंदर जाके आपको एड्मिसिल मिलता है सिधा-सिधा पर आज की हम इस वीडियो में बात करेंगे डी फार्मा के बारे में तो डी फार्मा क्या होता है इसके अंदर बेसिक कंसेप्ट फार्मासिटिकल साइंस के बारे में बताया जाता है यह एक डिपलोमा कोर्स है और कितने साल का है दो साल का तो आज की इस वीडियो में हम जाने अगर आपने किसी भी स्ट्रीम में 10 प्लस 2 किये पर यहां देखो with minimum 50% marks यह जनरल के लिए अगर आप OBC, SC, ST के स्टूडेंट हैं तो आप 45% marks से भी काम चला सकते हैं यानि कि अगर आपने किसी भी स्ट्रीम के अंदर 45% या 50% marks के साथ 12th की हैं तो आप D Pharma का course या diploma कर सकते हैं यहां कोई भी restrictions नहीं है कि आपके पास science ही हो 12th के अंदर तो यह इसकी सबसे अच्छी बात है अच्छा अगर मैं इसकी age limit की बात करूँ तो बच्चो minimum age होती है 17 year और maximum age होती है 35 year यह बात आगी बच्चो इसकी eligibility की कि इसकी eligibility क्या रहती है अब मैं बात करता हूँ इसके admission process की कि इसका admission process क्या रहता है बच्चो इसका admission process जो होता है वो दो तरीके से होता है यानि कि सबसे पहले मैं बात करता हूँ इसके admission process की देखो बच्चो इसके अदर admission process जो होता है वो direct merit base पर भी होता है direct merit base पर भी होता है और entrance exam के जरीए भी होता है अगर मैं बात करूँ direct तो ये आपके 12th की नमरों को merit base पर या नमरों को अधार मानकर जो merit बनाई जाती है उस अधार पर होता है वही मैं entrance की बात करूँ तो बच्चो इसके लिए समय से में अलग-अलग entrance आते हैं जिन में से PMT हो गया PMT के थूरू या PMET PMT के थूरू या मैं से बोलूं की JEE के थूरू ये कुछ इनके लिए के है entrance exam है तो इन entrance exams के जरीए भी यहां entry मिलती है या admission मिलता है यह बात थी बच्चो इसके admission process की अगर मैं duration की बात करूँ तो इसकी duration कितनी थी दो साल की अच्या इसके बाद अगर अपने बात करते हैं बच्चो इसके अंदर fee structure की कि इसकी fee structure क्या रहती है तो बच्चो ये depend करता है कि आप किस college से deforma करते हैं अब depend करता है अगर आप government college से कर रहे हैं तो यहां fees थोड़ी सी low होती है जबकि आप private college से करते हैं तो यहां fees थोड़ी सी affecture करते हैं ज़्यादा होती है तो यह इसकी fee structure रही, अब बात करते हैं बचो इसके अंदर scope की, कि इसके अंदर scope क्या क्या रहते हैं, बचो डी फार्मा करने के बाद, आपके पास एक diploma होता है, और इस diploma के तहत आप किसी भी government, जो government hospital होते हैं, वहाँ अपलाई कर सकते हैं, जितने भी निजी hospital होते हैं, वहा दी फार्मा के बाद आता है, बच्चो बी फार्मा, अगर आप बी फार्मा के इंदर admission लेना चाहते हो, तो डी फार्मा करने के बाद, बी फार्मा के second year में आपको admission मिलता है, और बी फार्मा के अंदर अगर आप direct entry चाहते हो, तो नाइपर, ये entrance exam होता है, बच्चो इस entrance exam क कि जरीए आप सिधा नईपन के थूआ वे आपधानीशन ले सकते हो यागिण tease आपके पास ओप्षिन खूलते है पिवारम के या आपके पास ऐफ हाइर एड्यूकेशन के लिए वहीं जोब के लिए जोब के लिए पटंप कर सकते हो जितने तो आज की इस वीडियो में हमने देखा कि हम अगर फारंडी करते हैं तो इसके लिए हमारे पास eligibility क्या होनी चाहिए फारंडी होता क्या है उसकी basic structure के बारे में जाना और उसके लिए admission process के बारे में जाना वहीं अगर मैं eligibility की बात करूं तो किसी भी stream में अगर आपने 10 प्लस 2 की है तो आप इसके लिए applicable हो पस यहां थोड़ा सा percentage क्राइटेरिया दे दिया कि आपके कम से कम 50 स्कास प्रतिशत मार्स तो होने चाहिए तब ही आप फार्म डी या डी फार्मा कर सकते हो यह ता बच्छो आज इसका प्रोसेस यह मैं इसे बात करूं कि जो इसका स्कोप ता तो स्कोप गोवर्मेंट और प्राइबेट दोनों फिल्ड के अंदर है और इसके अंदर आप आ आगे further studies के लिए या इससे आगे भी अपने higher education के लिए भी जा सकते हैं तो अलग अलग डिप्लोमा के लिए हमारे पास हमने अलग अलग वीडियो बना रखी हैं तो आप अगर कोई particular डिप्लोमा करना चाहते हो या उससे समंदित जानकारी पाना चाहते हो तो आप हमारी कोई दूसरी वीडियो भी देख सकते हो तता के लिए धन्यवाद